भागलपूर नवगच्या सहित अंग परदेश के लिए एक सोगात सोना मेरिस गारडन आप उत्सम मनाए व्यवस्था हम करेंगे साधी विवा, जन्म दिन, रिंग सरमनी, पार्टी, सहित किसी भी तरह के पार्टी फंक्सन के लिए एक बार अवस्य पधारें नवगच्या का सबसे सस्ता और सबसे अच्छा व्यवस्था वाला जहां उपलब्द हैं एसी एवं ननेसी कमडे, मंडब, डेकोरेशन, लाइट, म्यूजिक सिस्टेम के साथ सभी आधोनिक व्यवस्था हैं आपका इंतजार है होटल फुड फलाजा के सोना मेरिज गार्डन में हमारा पता है सोना मेरिज गार्डन जीरो माइल लगच्या भागलपूर संपर्क सुट 9661904817 961698478929999821 बिक्रमसिला पूल के 50 नंबर पाया पर ट्रक का गुला टूटा लगा भीसन जाम NH-31 हुआ, ब्राउं सलक भी था जाम की जद में कुल 30 किलो मीटर कुरसेला से खरीक तक लगा रहा भीसन जाम विक्रम सिलापूल के 50 नमबर पाया पर गुरुवार की देराथ ट्रक का गुला टूट जाने के कारण नोगच्या की सड़कों पर दूसरे दिन सुक्रवार को भीसन जाम लगा रहा जाम के कारण पहुच पाते वं नोगच्या एनच एक तीस पर पूरे दिन इस्ति भयावर बनी रही जाम रहने से सड़कों पर वाहनों की रप्तार पूरी तरह से थमसी गई थी NHX-30 वर्विक्रम सिला पूल पहुच पत पर जाम के कारण पूरे दिन वाहनों का परिचालन वनबे होता रहा गुरुवार को CM के कारिक्रम को लेकर लगाई गई नो इंट्री के कारण नोगच्या में उत्पन हुई जाम की समस्या पूल पर ट्रक के खराब हो जाने के बार और भी भयावर रूप ले लिया सुक्रवार को नोगच्या की सरकों पर जाम का दायरा और भी जारा बढ़ गया सुक्रवार को NHX-30 पर 30 किलो मिटर तक जाम की स्तिती बनी हुई थी जाम के कारण वाहनों की लंबी कतार NHX-30 पर कुरसेला से लेकर खरीक तक पहुंच गया था वहीं पूल पहुँचपत पर जान वी चौक से लेकर कदवा तक वाहनों की लंबी कतार लग गयी थी इसके अलावे पूल पहुचपत की ब्राउंसर के भी जाम की जद में था बिसू बाबा राउट पूल पर अग्याद तेज रफ्तार से आ रहे वाईक सवार यूबक ने सिक्षक कुमारा ठोकर गंभी रूप से जखनी बाबा बिसू राउट पूल पर यमहा बाईक सवार कदवा दिया रहा के पकरा टोला निवासी सिक्षक अनिल सिंग जो नोगच्या से कदवा अपने घर लौट रहते को जोरदार धक्का बाईक सवार द्वारा लगी जिसे मौके पर ही सिक्षक गंभी रुप से गायल होकर ब अपने परिजनों को घटना के बारे में जानकारी दी एवं उनके परिजन नोगच्या होस्पिटल पहुचकर जक्मी हालत में सिच्छा को भागलपुर लेकर गए जहां इलाज जारी है वहीं पताया जा रहा है कि बाईक सवार तेज ठोकर मानने के बार मौके पर बाईक को 261 है गटना के बार नोगच्या पुलीस ने लाल रंग की यमाहा बाईक को जप्त कर लिया है यमाहा पी लाल रंग बाईक सुकुरवार की देर साम तक राजा प्यूल सेंटरल पेट्रोल पंप नोगच्या पर रखी हुई है दुरगटना गुरुवार को घटी थी और सुक 24 थानाचित के भटगामा का बताया जा रहा है नोगच्या की धर्ती पर सिक्षा की छेतर में नई क्रांटी के साथ प्रेसिडेंसी इंटरनेशनल स्कूल ऐसा विद्याले जहां सुरुवात से ही होती है आईस आईपेस की तैयारी नोगच्या का सबसे सर्वोत्तम व्यवस्था के साथ स्मार्ट क्लास CCTV परिछेतर रेसिडेंटल फेसिबिटीज ट्रांस्पोर्ट लाइबरेरी कंप्यूटर एंड साइंस लेव स्पोर्ट्स सहितकई अधुनिक व्यवस्थाओं के साथ कक्षा नर्सरी से दसमी तक प्रेस प्रेसिडेंट्सी इंटरनेशन स्कुनकास पंदक रंजीत कुमार संदीप सोनी पार्षद मुन्ना भगत सहित कई अनिके उपस्तिती में दिया गया वहीं मौके पर 186 फुट पात विक्रेता को पहचान पते दिया गया जल्द ही नगरपंचायत के द्वारा वेंडिंग जोन का निर्मान कराया जाएगा बीपूर चर्चा का विसे बना पुराने अवसेसों का मिलना भीपूर के जैरामपूर गाओं के गुवारीडी के मध्ययूगीन सबच्थ्या का अवसेस मिलना इलाके के लिए कौतु हलका भिसे है लोग दिन भर अवसेसों को देखने के लिए सुक्रवार को जैरामपूर गाओं पहुँचते रहे मालूम हो कि अवशेशों को जैरंपुर काउं के गरामीन अविनाश कुमार चौधरी ने सहेच कर रखा है अविनाश ने कहा कि आने वाले लोगों को उन्होंने हर अविसेसों के बारे में बताया है अभिनास ने कहा कि वे चाहते हैं कि संग्रहित सामगरी किसी म्यूजियम को विलिवत प्रतान करेंगे दूसरी तरफ अभिनास ने कहा कि उनके नेत्रिट में ग्रामीनों का एक तल फिर से सनिवार को गौरी डी जाकर अफसेसों की खोजिविन करेंगे ग्रामी नीवक रोशन कुमार बिट्टु कुमार जाने अबसेसों के मिलने की सूचना पत्र के माध्यम से मुक्र मंत्री को भी प्रेसित किया है बताते चलें कि दंगा कोशी के मद्य में अवस्तित नोगच्या के बारे में कहा जाता है कि यह छह परगना का ही एक हिस्सा था यहां की बोली इसका साख्षात प्रमान है 1857 से पहले कोई भी प्रमानिक इतिहास नहीं मिलता है लेकिन दंत कथाओं और लोक गाथाओं में सदियों पुरानी सब्यता का जिक्र किया जाता है कलांतर में जब जब यहां की पुरानी सब्यता नस्ट हुई होगी तो उसका एक मात्र कारण बाढ़ रहा होगा यही कारण है कि आस तक नोगच्या के इतिहास का कहीं भी पुरा तात्विक प्रमान नहीं मिला गौरीडी में पुराने अवस्यसों का मिलना एक अच्छा संकेत है जिससे यह पता लगाया जा सकता है कि गंगा कोसी के कच्छार में सब्यताएं नियमित्थी सरकार और सम्मंदित विद्वानों को इस और ध्यान देना चाहिए उक्त बातें डॉक्टर रमेश मुहन सर्म आत्म विश्वास ध्वनी बग्यानिक द्वारा कही गई वाहन प्रदूशन जाज केंद्र आपके अपने मकनपूर चौक नौगचिया नहीं चेकतिस पर संपर्क करें सुभम धर्म काटा नहीं चेकतिस अरभिंद मेमोरियल पबलिक स्कूल के सामने मकनपूर चौक नौगचिया मोबाइल नमबर 9065282725 अपने बच्चे के सुनहरे भविश्य के लिए संपर्क जरूर करें अवासिय विद्यमंदिर हर राचक नौगचिया राजिसवा संसर्द्र मानप सिंखला में भाग लेने का क्या हुआ जदियोती पीछरा प्रकोष्ट की बैठक नौगच्या जदियो कारियाले में अती पीछरा प्रकोष्ट के जिला द्यक्षा के लिए सिंगी अध्यक्षिता में आयू जित हुई इस बैठक में मुख्यती थी राज सवा सांसद का कशां परवीन थी उन्होंने बैठक को सम्बोधित करते वे कहा कि बिहार के मुख्यमंद्री नितिसकुमार ने परियावरन और संतुलन को कम करने के लिए अनुखाकारिक्रम जल जीवन हरियाली का अभियान चलाया है इस 24 जनवरी को कश्न मेमोरियल हॉल पटना में आई वीत होने वाले करपूरी जन्ती कारिक्रम में अधिक से अधिक संक्या में कारेकरताओं को भाग लेने के लिए आमंत्रित किया वहीं मौके पर जदियु जिलाद्यक्ष बिरेंद कुमार सिंग उमेश चंद्र पटेल नोग वकीन मंदल अजे चोदरी पवन सिंघ प्रभा कर्शी निसार सहित कईअन्य मौझूद थे गोपालपूर आपदा प्रभंदन विभाग द्वारा प्रसिक्शन प्राप्त राजमिस्त्रियों को दिया गया प्रमानपत्र गोपालपूर बिहार राज आपदा प्रवंदन विभाग द्वारा गोपालपूर प्रकंड के राज मिस्तियों को भुकंप रोधी बाण रोधी एबं चक्रवात रोधी आपदा से मकाउन को सुरक्षिर बनाने के उपरांत प्रमान पत्र पंचायत समिती सदस सुसील गुप इשक्रा में मानफशिंकला का किया गया पुर्वावियास अगामी उनीज जनवरी को जरल जीवन हरयाली को लेकर बनने वाली मानफशिंकला को सफल बनाने के लिए प्रशास निक पतारी कारियों के द्वारा लगातार बैठकाय उजिन किया जा रहा है इसी क्रम में सुग्र स्वास्थ कर्वियों के द्वार्क। ने मानव शिंकला का पुर्वाभियास किया। मौके पर स्वास प्रवंदक श्वेता कुमारी, बी सियम सुदीर कुमार, प्रकंड प्रवंदक केर, धर्मेंद कुमार ओजह, युनिसेफ कारेकरता रंजीत कुमार, सहीत कई उपस्तित थे नवगचिया, अंभो में युवक को गोली माने का आरोपी ने किया आत्म समर्पन बीते रविवार को थानाचित के अमबोचौक पर गोपालपूर के लतरा निवासी बाईक सबार युवक, मुरारी कुमार को गोली माने के नामजद आरोपी गोलु कुमार एवं बंदन यादम ने सुक्रवार को नियायाले में आत्म समर्पन कर दिया, दोनों आरोपी घाय परदेशक ने बच्चे की मा का किया अपहरन, इंजीनियर पती ने दर्ज कराई पराथमीगी, नाराइनपूर, भवानीपूर थानाचित के मतरापूर बजार के पंडित टोला के किराय के मकान से इंजीनियर अनु कुमार भगत की पतनी आर्ती कुमारी का अपहरन की महतर के विरुद मतरापूर से किराय के मकान से अपहरन का आरोप लगाया है जिस स्कूल के डिरेक्टर ने आर्थी के साथ अनु की पतनी के साथ साथ पांच वर्षिय पुत्र अंसु उर्फ रितिक का भी अपरन का आरोप लगाया है ग्रामिनों ने बताया कि मामला प्रेम प्रशन का है वहीं पुरित इंजिनियर अनु कुमार ने घटना के बारे में बताया कि हम लोग मतरापूर के पंडितोला में एक किराई के मकान में रह रहे थे आठ जनवरी को लगभग एक बजे पत्नी और बच्चे का अपरन किया गया है इसके पुर्व जून 2018 से अनु अपनी पत्नी और बच्चे के साथ नोगच्या के एक किराई के मकान में रहकर बच्चे का नमांकर उनके डाउंस स्कूल में कराया था जहां आरती रोज अपने बच्चे को बिद्याले पहुचाने वह बिद्याले से घर ले जाने आती जाती थी इस दोनों रोज विद्याले आने जाने के करम में विद्याले के निर्दे सक और आरती के बीच नजदी की बढ़ गई मामले का जब पक्ती अन्नु को सक वा तुनोंने नोगच्या की किराय के मकाउन को छोड़ कर अपने गाउमत रापुर बजार में दिसंबर से किराय के मकाउन में रह रहा था अब जूर एक दूसरे के मोबाइल पर प्रेमी यूगल संपर्क में रहा होगा जिस से मौका का फायदा उठा कर विद्याले के निर्दे सक ने इंजिनियर की पतनी वबच्चे को साथ ले कर फरार हो गया